हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? चलिए आज जो है हम ग्राफ लेके आए हैं आपके लिए। Graph of y is equal to, graph of y is equal to cos inverse of cos x. Cos inverse of cos x का ग्राफ कैसे खींचेंगे समझिएगा ध्यान से। Y is equal to f x is equal to cos inverse of cos x का ग्राफ खींचना है। समझिएगा मेरी बातों को ध्यान से, सुनिएगा। देखिए x को तो इनपुट मिलेगा r, cos को इनपुट क्या मिलेगा r, cos को इनपुट मिला r तो cos आउटपुट कहां से कहां देगा, माइनस वन से वन। तो cos को इनपुट मिला r तो cos आउटपुट दिया माइनस वन से वन, cos जो आउटपुट दिया माइनस वन से वन वो cos inverse का इनपुट बन जाएगा। और cos inverse का इनपुट क्या मिला, cos inverse को इनपुट मिला क्लोज इंटरवल माइनस वन से वन। Cos inverse को तो आज अपना पूरा डोमेन मिल रहा है क्लोज इंटरवल माइनस वन से वन, तो cos inverse आउटपुट कहां से कहां देगा, क्लोज इंटरवल जीरो से पाई देगा। मतलब डोमेन तो फंक्शन की कुछ भी हो सकती है, लेकिन जो रेंज है वो क्लोज इंटरवल जीरो से पाई के बीच में आएगा। एक बात और, पीवीआर में कोई भी निगेटिव वैल्यू नहीं है, मतलब ग्राफ जो है जीरो से पाई है क्लोज इंटरवल, ग्राफ जो है हमेशा एक्स एक्सिस के ऊपर बनेगा। तो समझिएगा ध्यान से ग्राफ कैसा खींचा जाएगा, बिल्कुल तसल्ली से आराम से देखिए। ये x, ये x डैश, ये y, ये y डैश, ये ओरिजिन है। ये देखिए ये वाली लाइन जो है आपकी, ये लाइन है आपकी y is equal to pi और ये लाइन है y is equal to zero. अब हम ग्राफ खींचते हैं cos inverse of cos x का, ये तो ओरिजिन का कोऑर्डिनेट जीरो कॉमा जीरो होगा। बनेगा क्या, पहाड़, लेकिन पहाड़ इस बार बस x एक्सिस के ऊपर बनेगा क्योंकि इसके पीवीआर में निगेटिव वैल्यू नहीं है। तो देखिए ध्यान से ग्राफ कैसा बनेगा, बनेगा तो बस पहाड़, लेकिन इसके पीवीआर में निगेटिव वैल्यू नहीं है तो आउटपुट निगेटिव नहीं आ सकता। अब देखिएगा ध्यान से समझिएगा, ये zero pi two pi three pi four pi five pi six pi, ये आ गया minus pi minus two pi minus का थ्री पाई और ये माइनस का फोर पाई आ गया। अब इसके लाइन की इक्वेशन लिखनी है इसके बॉडी पे, तो मैंने अभी बताया है आपको कि अगर लाइन एक्यूट एंगल बना रहा है तो y is equal to x minus c और लाइन ऑब्ट्यूज एंगल बना रहा है तो y is equal to c minus x। Origin का कोऑर्डिनेट जीरो कॉमा जीरो है तो इस लाइन की equation y is equal to x minus zero, y is equal to obtuse angle बना रहा है तो टू पाई माइनस एक्स, इस लाइन की equation y is equal to x minus two pi, इस लाइन की equation y is equal to four pi minus x, इस लाइन की equation y is equal to x minus four pi, इस लाइन की equation y is equal to six pi minus का एक्स आ जाएगा। इस लाइन की equation y is equal to zero minus x, obtuse angle बना रहा है एक्स एक्सिस के साथ, तो जीरो माइनस एक्स का मतलब, जीरो माइनस एक्स का मतलब, जीरो माइनस एक्स का मतलब जीरो माइनस एक्स का मतलब y is equal to zero minus x minus x. इस लाइन की equation y is equal to x plus two pi, इस लाइन की equation y is equal to minus two pi minus x, इस लाइन की equation y is equal to x minus of minus four pi मतलब फोर पाई आ गया। मेरे समझ से आपको कोई दिक्कत नहीं होगा cos inverse of cos x का ग्राफ खींचने में। सबसे इंपॉर्टेंट तो लाइन की इक्वेशन कैसे लिखनी है तरीका बता ही दिया है। फंक्शन की जो डोमेन है आर है और प्रिंसिपल वैल्यू रेंज, जो रेंज है फंक्शन की क्लोज इंटरवल जीरो से पाई है। रेंज क्या है? जीरो से पाई है क्लोज इंटरवल। फंक्शन आज कैसा है? मैनी वन है। कोई भी line parallel to x axis draw कीजिए तो एक से ज्यादा जगह पे कट कर रहा है। फंक्शन का पीरियड क्या है? टू पाई है। देखिए टू पाई के बाद ग्राफ जो है क्या कर रहा है? रिपीट कर रहा है। तो इतना ध्यान रखिएगा। चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में अगले ग्राफ के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, बाय रहेगा।